नमस्कार दोस्तों, इंडियन रेलवेज द्वारा एक बार फिर से वैकेंसीज यहाँ पे रिलीज़ कर दी गई। रिक्रूटमेंट वेबसाइट पे आ चुका है, आप सभी लोग यहाँ पे देख सकते हैं। सेंट्रल रेलवेज द्वारा मेडिकल प्रैक्टिशनर्स और पैरामेडिकल स्टाफ की वैकेंसीज यहाँ पे रिलीज़ की गई और ऑल इंडिया भर्ती यहाँ पे रहेगी। सभी स्टेट्स के कैंडिडेट यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। मात्र एक छोटा सा इंटरव्यू आप सभी लोग का यहाँ पे लिया जाएगा और इंटरव्यू के माध्यम से आपको यहाँ पे ज्वाइनिंग दे दी जाएगी। सबसे पहले आप सभी लोग सरकारी भर्ती का विज्ञापन कैसे यहाँ पे डाउनलोड करेंगे, इसकी जानकारी मैं आपको यहाँ पे दे देता हूँ। तो दोस्तों, सबसे पहले आप सभी लोगों को सेंट्रल रेलवेज़ की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन कर लेनी है। ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है और जैसे ही इसको आप लोग यहाँ पे ओपन करेंगे, ये पेज आपका यहाँ पे ओपन हो जाएगा। फिर दोस्तों, आप सभी लोगों को अबाउट अस ये जो ऑप्शन दिया जा रहा है, इस पे आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों, मैंने जैसे इस पे यहाँ पे क्लिक किया और ये विंडो यहाँ पे ओपन हो चुकी है। और फिर दोस्तों, आप सभी लोगों को डिवीज़न्स पे आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है और लिखा हुआ है यहाँ पे डिवीज़न, इस पे आपको यहाँ पे एक बार क्लिक कर देना है। तो आगे जो है एक और विंडो यहाँ पे ओपन होगी। तो दोस्तों बिल्कुल देख सकते हैं ये छोटी सी विंडो यहाँ पे ओपन हो चुकी है और इसमें दोस्तों आप लोगों को यहाँ पे सभी डिवीज़न्स के बारे में इंफॉर्मेशन दे दी गई है। आपको नागपुर, इस पे आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है और एक छोटी सी विंडो एक बार फिर से यहाँ पे ओपन होगी। तो बिल्कुल आप सभी लोग यहाँ पे देख सकते हैं, आप सभी लोग को यहाँ पे एक और इन्फॉर्मेशन दे दी गई। इसके बाद दोस्तों आपको पर्सनल, इस पे आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों जैसे ही पर्सनल पे मैंने यहाँ पे क्लिक किया और यहाँ पे नोटिफिकेशंस के बारे में इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पे दी जा रही है और आप सभी लोग यहाँ पर रीड कर सकते हैं। पूरा सरकारी भर्ती का विज्ञापन आपको यहाँ पे प्रोवाइड यहाँ पे करा दिया गया है और लिखा हुआ है temporary engagement of contract medical practitioners या फिर paramedical staff on contract basis in Nagpur division या फिर सेंट्रल रेलवेज। तो बिल्कुल यहाँ पे समय नहीं गंवाते हैं और भर्ती विज्ञापन को यहाँ पे ओपन कर लेते हैं। दोस्तों नोटिफिकेशन हमने यहाँ पे ओपन कर लिया है। सेंट्रल रेलवेज द्वारा ये जो इन्फॉर्मेशन है 8 अप्रैल 2021 को ऑफिशियली वेबसाइट पे नोटिफिकेशन के तौर पे आप सभी लोग को यहाँ पे दी जा रही है। जितनी भी वैकेंसी है टेम्परेरी बेसिस पे आपके यहाँ पे रहने वाली है और आप सभी लोगों को कोविड नाइन्टीन पेशेंट्स को हैंडल करना है और इसके लिए आप लोग कॉन्ट्रैक्ट साइन करेंगे रेलवेज़ के तहत और आपको divisional railway hospital central railways Nagpur divisions के तहत आपको यहाँ पे ज्वाइनिंग दे दी जाएगी। अब बात कर लेते हैं वैकेंसीज की। तो पहली जो पोस्ट यहाँ पे जो रहने वाली है जी डी एम ओ की यहाँ पे रहेगी, जनरल ड्यूटी मेडिकल ऑफिसर।
ओपन मार्केट से भी है और रिटायर्ड जो यहाँ पे कैंडिडेट्स हैं उनके लिए अभी यहाँ पे वैकेंसी है। और मेडिकल ऑफिसर की पोस्ट के लिए बी वन लेवल का आपको यहाँ पे मेडिकल स्टैंडर्ड चाहिए। आपकी जो उम्र है तिरपन वर्ष से ज़्यादा ना हो और जो रिटायर्ड कैंडिडेट्स अप्लाई करेंगे पैंसठ वर्ष से ज़्यादा उम्र आपकी यहाँ पे ना हो। एमबीबीएस की डिग्री होना आपको यहाँ पे ज़रूरी है और मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया में आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन भी चाहिए। और जीडीएमओ के पोस्ट के लिए 11 पद यहाँ पे शामिल किए गए हैं और ओपन मार्केट से जो मेडिकल ऑफिसर्स अप्लाई करेंगे पिचहत्तर हज़ार रुपये, सेवेंटी फाइव पिचहत्तर हज़ार रुपये पर मंथ बेसिस पे सैलरी पैकेज दिया जाएगा। और रिटायर्ड जो यहाँ पे एम्प्लॉयज़ हैं छियालीस हज़ार रुपये पर मंथ बेसिस पे जीडीएमओ की पोस्ट के लिए आपको सैलरी दी जाएगी। अगली जो पोस्ट है देख सकते हैं लेबोरेटरी टेक्नीशियन की यहाँ पे रहेगी या फिर असिस्टेंट ग्रेड टू की ये पोस्ट है। और दोस्तों देखिए ओपन मार्केट से भी है और रिटायर्ड कैंडिडेट्स के लिए भी ये वैकेंसी है। बी वन लेवल का आपको यहाँ पे मेडिकल स्टैंडर्ड चाहिए। 18 से 33 वर्ष उम्र आपके यहाँ पे रखी गई है और जो रिटायर्ड यहाँ पे कैंडिडेट्स हैं पैंसठ वर्ष तक आप लोग यहाँ पे आवेदन कर पाएंगे। इसमें दोस्तों बारहवीं कक्षा आप लोग यहाँ पे पास हो और डीएमएलटी का कोर्स है बिना किसी एक्सपीरियंस के साथ, तो बिल्कुल आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। ऑल इंडिया भर्ती है और आप सभी लोग किसी भी स्टेट से हैं, किसी भी राज्य से हैं, आप लोग यहाँ पे अप्लाई जरूर करें। और अगर आपके पास यहाँ पे सर्टिफिकेट कोर्स है मेडिकल लैब टेक्नोलॉजी का, डीएमएलटी का कोर्स है, तो बिल्कुल अप्लाई करें। और हायर डिग्री है तो भी आप लोग यहाँ पे अप्लाई आप लोग यहाँ पे कर सकते हैं। और एक्सपीरियंस है या फिर एक्सपीरियंस नहीं है तो भी आप लोग यहाँ पे आवेदन जरूर करें। तीन पद यहाँ पे शामिल किए गए हैं, देख सकते हैं नंबर ऑफ वैकेंसी यहाँ पे तीन यहाँ पे रहेंगी। इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये आपको यहाँ पे तनख्वाह मिलेगी। और आप सभी लोग जितने भी कैंडिडेट्स यहाँ पे रिटायर्ड हैं लैब टेक्नीशियन की पोस्ट से, तो आप सभी लोगों को भी यहाँ पे सैलरी पैकेज पेंशन के साथ जो भी आपको यहाँ पे दिया जाएगा, रेलवेज़ के अलाउंसेस रहते हैं, वो सारी सुविधा आपको यहाँ पे मिल जाएंगी। दोस्तों देखिए अगली जो पोस्ट है आप सभी लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं रेडियोलॉजी एक्सरे टेक्नीशियन के लिए यहाँ पे रहेगी और ओपन मार्केट से भी यहाँ पे वैकेंसी है और रिटायर्ड कैंडिडेट्स के लिए भी यहाँ पे वैकेंसी है। बी वन लेवल का आपको मेडिकल स्टैंडर्ड चाहिए। और दोस्तों देखिए उम्र जो है आपकी 19 से 33 वर्ष के बीच हो और जो रिटायर्ड है पैंसठ वर्ष से ज़्यादा आपके यहाँ पे उम्र ना हो। ट्वेल्थ क्लास पास होना आपका यहाँ पे ज़रूरी है फिजिक्स और केमिस्ट्री में, और डिप्लोमा मांगा जा रहा है रेडियोग्राफी का या फिर एक्सरे टेक्नीशियन का या फिर रेडियो डायग्नोसिस टेक्नोलॉजी का दो साल का ये कोर्स रहता है। तो अगर आपके पास ये क्वालिफिकेशन है तो बिल्कुल इंटरव्यू में आप लोग शामिल हो। और साइंस ग्रेजुएट जो यहाँ पे हैं डिप्लोमा रखते हैं रेडियोग्राफी का, एक्सरे टेक्नीशियन का, रेडियो डायग्नोसिस का दो साल का ये कोर्स रहता है, तो आपको यहाँ पे प्राथमिकता दी जाएगी। तीन पद यहाँ पे शामिल किए गए हैं। उनतीस हज़ार दो सौ रुपये पर मंथ बेसिस पे सैलरी मिलेगी। इसके साथ साथ अलाउंसेज भी आपको यहाँ पे दिए जाएंगे और जो यहाँ पे रिटायर्ड एम्प्लॉयज़ हैं आपको भी सैलरी पैकेज दिया जाएगा और जो भी रेलवेज़ द्वारा अलाउंसेज रहते हैं वो भी आपको सारे लाभ मिलेंगे।
अब दोस्तों बात कर लेते हैं अप्लाई किस तरीके से करना है, लास्ट डेट यहाँ पे क्या रहेगी। और दोस्तों देखिए, आप लोगों को नीचे की तरफ एक एप्लीकेशन फॉर्म का फॉर्मेट दिया जा रहा है। इसमें आप लोग अपनी डिटेल्स भरें, आपकी पोस्ट, आपका नाम, आपके पिता का नाम, आपकी कैटेगरी, आपका जेंडर और आपकी डेट ऑफ बर्थ, आपकी क्वालिफिकेशन। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे इसमें यहाँ पे फिल कर देनी है और आप लोगों को डॉक्यूमेंट्स के साथ आप लोग यहाँ पे इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कराएंगे। ईमेल आईडी पे आपको यहाँ पे अप्लाई करना है। ईमेल आईडी आपको यहाँ पे दे दी गई है, ये ईमेल आईडी है, इस पे आप लोग एप्लीकेशन फॉर्म और डॉक्यूमेंट्स सिंगल पीडीएफ फाइल में आपको यहाँ पे सेंड करना है। इसके बारे में मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। तो दोस्तों देखिए, लिखा हुआ है कैंडिडेट्स या फिर retired staff to send application in prescribed format and other relevant documents on email ID. तो ईमेल आईडी आपको ये दे दी गई है, इस पर जितने भी कैंडिडेट्स आवेदन करेंगे आपको जो फॉर्मेट दिया जा रहा है वो आपको यहाँ पे फिल करना है और जितने भी आपके रेलेवेंट डॉक्यूमेंट्स हैं, सर्टिफिकेट हैं, आपको यहाँ पे इंफॉर्मेशन ईमेल आईडी पे सेंड कर देनी है। 16 अप्रैल 2021 इसकी यहाँ पे लास्ट डेट रहेगी और रात के 12 बजे तक जो है आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर दें। जितने भी कैंडिडेट्स यहाँ पे शॉर्ट लिस्टेड किए जाएंगे इंटरव्यू के लिए आपको यहाँ पे इन्फॉर्म किया जाएगा ईमेल आईडी या फिर मोबाइल नंबर के थ्रू। और जो भी आपका यहाँ पे इंटरव्यू है ऑनलाइन रहेगा, स्काइप वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू कमेटी द्वारा जो है आपका डेली बेसिस पे 10 बजे से आपका यहाँ पे इंटरव्यू शुरू हो जाएगा। जो भी कैंडिडेट यहाँ पे शॉर्ट लिस्टेड यहाँ पे पाए जाएंगे इंटरव्यू की स्टेज के लिए। और दोस्तों देखिए, आप सभी लोगों को इंक्वायरी नंबर आपको यहाँ पे दे दिया गया है और आप सभी लोग को कोई भी डाउट है, कोई भी सवाल है तो इंक्वायरी नंबर पे आप लोग यहाँ पे पर्सनली आप लोग अपना इंक्वायरी कर सकते हैं और आपका जो भी सवाल है आपको यहाँ पे रिस्पांस मिल जाएगा। और दोस्तों यहाँ पे देखिए, जितने भी कैंडिडेट्स ईमेल आईडी पे आप लोग अपना आवेदन भेजेंगे तो आपको प्रेस्क्राइब फॉर्मेट में एप्लीकेशन फॉर्म और जो भी आपके यहाँ पे रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स हैं जिसमें आपका सेल्फ अटेस्ट करके सारी मार्कशीट्स आपको यहाँ पे भेजनी है सभी सेमेस्टर्स की और सभी ईयर्स की, डिग्री हो या फिर डिप्लोमा सर्टिफिकेट है तो ये जानकारी भी देंगे, एज प्रूफ देंगे और रजिस्ट्रेशन नंबर, एक्सपीरियंस की जानकारी, ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको सेल्फ अटेस्ट करके एप्लीकेशन फॉर्म के साथ आपको ईमेल आईडी पे सेंड कर देनी है। और ऑनलाइन इंटरव्यू आप सभी लोग का यहाँ पे लिया जाएगा, इसकी जानकारी ऑलरेडी मैं आपको यहाँ पे दे चुका हूँ। तो पूरी इन्फॉर्मेशन मैंने यहाँ पे कवर की है और जैसी ये जानकारी मुझे यहाँ पे मिली मैंने आपको यहाँ पे अपडेट प्रोवाइड करा दिया। सबसे पहले और सबसे तेज़ ये जो जानकारी है एकमात्र हमारे यूट्यूब चैनल द्वारा आपको यहाँ पे मिली है। लाइक जरूर करें इस वीडियो को। सबसे पहले इस वीडियो को यहाँ पे लाइक करें, इस मेहनत को लाइक जरूर करें। कमेंट बॉक्स में कोई भी डाउट है, कोई भी सवाल है पूछ सकते हैं। और इंडियन रेलवेज़ की पैरामेडिकल स्टाफ की हर एक सरकारी भर्ती की जानकारी इसी तरीके से आगे भी चाहते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आगे और भी वैकेंसी यहाँ पे आने वाली है इंडियन रेलवेज़ में, तो वो जानकारी भी आपको यहाँ पे मिल जाएगी। तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को यहाँ पे क्लिक करें और इंडियन रेलवेज़ द्वारा पैरामेडिकल स्टाफ की हर एक सरकारी भर्ती की जानकारी इसी तरीके से आगे भी पाते रहें। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thank you so much.